सोयाबीन की उपज का सही दाम नहीं मिलने से गुस्साए हुए किसानों ने कृषि उपज मंडी के बाहर हंगामा करते हुए चक्का जाम कर दिया, जिससे यातायात प्रभावित हो गया। सूचना पर पहुँची पुलिस ने किसानों को समझाइश देकर जाम को खुलवाया। दरअसल पहले चरण में सोयाबीन नीलामी में पांच हजार रुपये प्रति क्विंटल के भाव खुले थे, लेकिन जब दूसरे चरण में व्यापारियों ने नीलामी शुरू की तो भाव तीन हजार रुपये प्रति क्विंटल रह गया। इससे किसान आक्रोशित हो गए और हंगामा कर दिया। किसानों का यह कहना था कि व्यापारी उनके साथ नाइंसाफी कर रहे हैं। चक्का जाम के चलते मुख्य मार्ग पर यातायात बाधित हो गया। सूचना पर पहुँचे आलोट थाने के एएसआई पंकज राजपूत और नायब तहसीलदार मुकेश सोनी ने किसानों को समझाइश देकर रास्ता खुलवाया। इधर मंडी व्यापारी संघ के अध्यक्ष लोकेश झंडी ने कहा कि जिन किसानों के सोयाबीन फसल में नमी है, उसी को कम भाव में व्यापारी खरीद रहे हैं। हमने जब चेक करवाया तो सोयाबीन में तीस प्रतिशत तक की कमी आ रही है। शेष माल जो सूखा है उसे बराबर खरीदा जा रहा है।